गर्मियों के दौरान हमारे सिर पर मच्छर क्यूं मडराते हैं और आखिर इस चुहे ने ऐसा क्या किया जो इसे गोल्ड मेडल दिया गया और जापान की महिलाएं 19-वी सदी तक अपने दातों को काला करवाया करती थी आखिर क्यूं ऐसा ही back to back interesting facts की बारिस के लिए ready हो जाओ fact number one दोस्तों इनसान ने science के दम पर super computer से लेकर robot तक बना लिये हैं लेकिन science की इस दुनिया में चीन हम सबसे दो कदम नहीं बलकि 4 कदम आगे निकल चुका है वो कैसे आईए जानते हैं चीन ने artificial intelligence से लेस दुनिया का पहला judge बनाया है भाई साब यह judge दोनों पच्छों की ब इनसान बिना खाये करीब एक महिने तक जीवित रह सकता है लेकिन बिना सोय 11 दिन भी जीवित नहीं रह सकता लेकिन first world war के दोरान हंगरी के एक सिपाही को दिमाग के frontal lobe वाले part में गोली लगी थी इसलिए उसका सोना असंभव था जिसके चलते उसे पूरी जिंदगी बिन सोय ही गुजारनी पड़ी आज तक कोई भी नहीं समझ पाया कि frontal lobe हटाने से उसकी बॉड़ी को दोवारा नीद की जरूरत क्यों नहीं पड़ी विक्सित देश में 19 सदी के दोरान वहां की महिलाएं अपने दातों को काला कराया करती थी वाइद वे उस टाइम पर ऐसा करन आने वाला हूं वह काफी जादा next level का होने वाला है अफरीकी नसल के एक विसाल चुहे को ब्रिटेन की एक संस्था ने बहादूरी के लिए gold medal से समानित किया था क्यूंकि इस चुहे ने कंबोडिया में अपने सूंगने की छमता से 29 बारूदी सुरंग में 28 जिंदा 20 फोट को मढराते तो जरूर देखा होगा बट इतने सारे मच्र आखिर हमारे सिर पर मढराते क्यूं हैं दरसल हमारे गर्याइव में पसीना निकलता है और पसीने की smell मच्रों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है इसलिए मच्र हमारे सिर पर मढराते रहते हैं. आप लोग कहेंगे कि लेकिन हमारे सिर पर ही क्यों मडराते हैं जबकी पसीना तो हमारे पूरी बॉडी से निकलता है. तो इसके पीछे का रीजन ये है कि हमारे बॉडी का पसीना other body parts के comparison में सिर में देर से सुखता है. क्यूंकि वहाँ पर बाल ज्यादा होते हैं और मच्छरों को ज्यादा देर तेक smell आती रहती है यही reason होता है कि मच्छर हमारे सिर पर मड़ाते रहते हैं तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना मिलते हैं इसकी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई